जै मातारानी दोस्तों मैं नीता नीता विक्रम चैनल में आपका स्वागत करती हूँ मातारानी के नाम का जैकारा लगाएं कमें सेक्षन में जै मातारानी हर हर महादीव एवं ओम नमो भगवते वासु देवाय अवश्य लिखिये आपकी सभी मनो कामनाएं भोले नाथ मापार्वती अवश्य पूरी करेंगे धन धाने के भंडार भरेंगे जीवन में सुख सभागे की व्रद्धी होगी दोस्तों अधिक मास का महिना चल रहा है अधिक मास में करे जाने वाले पुन्य कर्मों का फल दस गुना होके आपको प्राप्ट होता है अधिक मास में भोले नाथ माता पार्वती का भी पूजन इत्यादी करा जाता है जिससे जीवन में आ रहे कष्टों से मुक्ती मिलती है धन धाने सुक सभागे का आशिरवाग आपको प्राप्त होता है दोस्तों बड़ा सोमवार आ गया है इस दिन पे आपको एक शब्द बोलना है इस शब्द के बोलने से जीवन में आ रहे सभी तरह के कष्टों का नाश हो जाएगा यह उपाय आप सुमवा से शुरू करके चाहें तो पूरे अधिक मास में कर सकते हैं उपाय बहुत ही आसान है इसको आसानी से आप अपने घर में किसी भी जगह बैठके कर सकते हैं इस उपाय को करने मातर से आपके घर में पॉजिटिविटी आएगी सभी तरह की कलिश बटन को प्रेस करिए और बाजू में बनी हुई घंटी अत्मा बैल के आइकन को प्रेस करिए इससे आपको व्रत पूजा पार्ट संबंदी सभी जानकारी निश्रक प्राप्त होंगी और पूजा पार्ट में आपसे कोई गलती नहीं होगी आज का वीडियो अधिक से अध भर्मका लाव होगा और जीवन में पुन्यफलों की प्राप्ती स्वता हो जाएगी दोस्तों अधिक मास का महिना जिसे हम पुर्शोतम मास मल मास भी कहते हैं इस महिने को श्रीहरी विष्णू की क्रपा प्राप्त है आप सभी जानके आश्र में पढ़ जाएंगे कि कुछ विषेश समय साल में होते हैं जिस समय पे यदि आप कोई भी कारे करें उस कारे का आपको बहुत शुफल प्राप्त होता है इसलिए हमारे वेदों और रिचाओं में वर्डन है कि इस समय पे मनुश्यों को सांसारिक कारे न करते हुए अपनी आत्मा की शुद्धी अपने आत्म बल को बढ़ाने के लिए कारे करने चाहिए जिससे आने वाले भविष्य में वह इसका फायदा उठा सके उनका कल्यान हो सके दोस्तों इस समय पे जो कॉज्मिक एनरजी होती है वह इतनी श्रेश्ट होती है कि वह स्वयम प्रभू का आश्रवात के रूप में आपको प्राप्त होती है परन्तु इसका कुछ विशेश समय होता है अब जैसे दोस्तों जब भी सूर्य उदय होता है उस समय पे बहुत ही शुब समय होता है यदि आप इश्वर का वंदन नमन पूजन इत्यादी करते हैं तो उसका अधिक्तम पल आपको सूर्य उदय के समय पे यानि सूर्य उदय के 48 मिनिट पहले से लेके 48 मिनिट बात तक यदि किसी भी शब्द को कहा जाए वह आपको चमतकारी रूप से अच्छे और अदबुत परिणान देगा यहाँ पे मैं मंतर जाप की बात कर रही हूं शाम के समय दोस्तों कई लोग सुबह जल्दी नहीं उ होते हैं घर में नहीं भी हैं तो किसी भी शांत जगह पे आप बैठ जाएए आसानी से बस यह कोशिश करिए कि एकदम जमीन पे मत बैठिये कोई आसन लगा लीजिए और शाम में जब सूर्य अस्तव होने वाला है उससे 48 मिनिट पहले से लेके और 48 मिनिट बात तक यानि और तीसरा समय है रात का समय जो लोग ऑफिस जाते हैं शाम के समय भी यदि आपके पास समय नहीं होता है तो रात में तो सभी घर पे होते हैं और इस समय पे आप सुपाय को कर सकते हैं जैसे कि रात में साड़े आठ बजे से लेके रात के साड़े ग्यारा बजे तक ये ती वातावरण में इश्वरी प्रकाश इश्वरी एनर्जी होती है जो कि आपको खुद अद्बुत रूप से महसूस होंगी यदि आप यहाँ उपाय निरंतर करते रहेंगे तो किवल एक दिन उपाय कर लेने मात्र से आपको इसका उतना प्रभाफ नहीं मिलेगा परन्तु यह उपाय आप निरंतर करते रहें तो आपको अपने इश्ट की क्रपा जरूर होगी दोस्तों यदि आपने पहले से गुरु दीख्षा ली हुई है आपके पास कोई मंत्र है जिसका आप उचारण करते हैं और सिद्ध करना चाहते हैं तो यह वो समय है जिस समय पे आप अपन जाता है और इसके कारण उनको मंत्र जाप का विशेश पल भी प्राप्त नहीं होता तो आज मैं आपके लिए कीवल एक अक्षर लएक के आई हूँ जिसे यदि आप इन शुब समयों पे बोलते हैं तो आपको अद्वद रूप से चमतकारी परणाम देखने के लिए मिलें अजिएंगे जैसा भी आपको समय मिले सुभा के समय सुरे उद्य के समय शाम में सूरय आसत के समय या रात में सोने से पहले आप यह शब्द जरूर बोलिए यह शब्द है प्रणेव का स्वर हमारी अंदर की जो प्रांट शक्ती है उसका भी यही शर्वर है पूरे ब्रह शिव भगवान शिव पुराण में इसका वर्डन करते हैं और बताते हैं कि यदि आप प्रणव की ध्वनी करते हैं और प्रणव के द्वारा भगवान भोले नात को प्रसन्न करते हैं तो वह शीक्र अती शीक्र प्रसन्न होते हैं और भक्तों की मनोकामनाय अवश्य पूरी क खाते हैं जिससे कि उनके जीवन के कार्य बनते चले जाएं तो दोस्तों जो समय मैंने आपको बताया उन समयों पे आप केवल एकागरचित्त होके आप चाहें तो पंधरा मिनिट बैठ जाएं आपके पास यदि थोड़ा जादा समय है तो आधे घंटे तक बैठी है माला इस तरह से बोलते रहें और बिलकुल विश्रेयों के बारे में दूसरे लोगों के बारे में घर की चिंता कोई भी प्रॉब्लम सब के बारे में ध्यान छोड़ दीजिए और भगवान के चर्णों में जो भी आप कहना चाहते हैं वैसे भाव रखके बैठ जाएं कहीं पे भी बैठी आप अपने घर में पर आपको इस पूजा का अधिकतम फल प्राप्त होगा परन्तु आप इस समय पर यदि दीपक प्रजुलित करते हैं सुगंदित अगरवत्ती लगा लेते हैं और पूजा घर में बैठके इसको करते हैं तो आपका ध्यान भी अच्छ से लग जी हां नए व्रक्षों का रोपन करता है और उनकी देखभाल करता है उसे भगवान का अधिक आश्रवाप्त होता है साथ ही साथ इस पूरे मास में आप पानी की सफाई करते हैं याने जल इस्तरोत इत्यादी को साफ सुथरा रखते हैं उनके आसपास कुछ ऐसा देते हैं किसी भी प्रकार की उनकी जरूरतों को पूरा करते हैं इस प्रकार के कारे करने से शेहरे विश्नु मालक्षमी की क्रपा आप पे होती है और जीवन का जो दुर्भाग्य होता है उसका नाश हो जाता है इस पूरे समय में आपको अपने मन में अच्छे विचार र दाब्तों होते हैं जो लोग किसी इक्षा को पूरी करने के लिए कोई विशेश पूजा पाठ कर रहे हैं उनकी पूजा पाठ भी सफल हो जाती है साथ ही साथ इस पूरे मास में विश्णु सहस्त्र नाम का पाठ करने से भी आपकी मनुकामनाएं पूरी होती है तो यदि आपके पास समय नहीं है तो केवल भगवान के चर्णों में एक पीला पुष्प अर्पित कर देने मात्र से भी भगवान आपकी सभी तरह के मनुकामनाओं को पूरा कर देते हैं यदि दोस्तों आप भोले नात के मंदिर में जाते हैं या आपके पास घर में कोई शिवलिं हो आप उस पर अभिशेक जरूर करिए शिवलिंग का अभिशेक करने से भोले नात अतिप्रसन होते हैं और आपकी जो भी मनोकामनाओं होती हैं उन्हें शीघर पूरा कर देते हैं खासतोर पर जो लोग अध्यात्म और भगवान की भक्ति करते हैं उन्हें शिवलिंग का पूजन करना चाहिए जो लोग सांसारिक सुखों की प्राप्ति करना चाहते हैं उन्हें भोले नात और माता पारवति का साथ में मूर्त रूप में पूजन करने से सांसारिक कामनाय अतिशीग्रप पूर्र होती हैं तो दोस्तों आपकी जो भी मनो कामनाय हैं आप चाहते हैं आपको भगवान की भक्ती प्राप्त हो, भगवान आपके सत कर्मों को पहचाने, आपको दर्शन दे, आपको किसी अच्छे संत की साथ प्राप्त हो जाए, आपको किसी अच्छे गुरू से दीख्षा इत्यादी मिल जाए, तो शिवलिंग का पूजन अर्चन जरूर करिए, शिवलिंग का पूजन अर्चन करने से भोले नाथ प्रसन्न होते हैं और अपने भक्तों पे दया करते हैं उनके जीवन में रोशनी आती है उनके जीवन में ज्यान का उजाला आता है आप सभी के जीवन में सुक्षवभाग्य आये ऐसी में कामना करती हूँ ये अधिक मास आपके जीवन में अधिकतम फलों की प्राप्ती कराए आपके जीवन में किसी प्रकार की कमी नहीं रहे जिसको भगवान की प्राप्ती हो जाती है दोस्तों वैसे भी उसके जीवन में किसी तरह का कलेश नहीं रहता कोई दुख नहीं रहता आप सभी को इश्वर की प्राप्ती हो इश्वर की भक्ती में आप सभी को उत्तम फलो की प्राप्ती हो ऐसी मैं कामना करती हूँ आज का वीडियो यदि आपको पसंद आया है तो इसे लाइक करिए परिवारों मित्रों के साथ जरूर शेयर करिया और उसे सब्सक्राइब करिए अगली बार एक नया वीडियो लेकिए आपसे जल्दी मिलती हूँ तक तक के लिए नमस्ते जै माता रानी